हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास कुमार और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Vikas Faizabad vlogs. आज के न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है और हम हैं अभी मुंबई के महाराष्ट्र के चावने गांव में। तो दोस्तों तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे साथ हैं विवेक भाई, हमारे वीडियो बनाने में हमारा साथ देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और सबको यहाँ का व्यूज दिखाते हैं महाराष्ट्र का। बैक कैमरा ऑन करके दिखाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, हम मोबाइल का अपना बैक कैमरा ऑन कर चुके हैं और यहाँ का आपको व्यू दिखाते हुए, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मेन रोड आपको दिख रहा होगा, ये पहाड़ों के बीचों बीच पहाड़ों को काट के बनाया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं कितना ऊंचा ऊंचा पहाड़ है जिसको कट करके यहाँ पे सड़क बनाया गया है। दोस्तों हम अभी हैं महाराष्ट्र के चावने गांव में। तो दोस्तों यहाँ पे काफ़ी ऊंचा ऊंचा पहाड़ है। यहाँ पे पहाड़ के ऊपर आप देख सकते हैं पेड़ पौधे उगे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे सूख चुके हैं। हरा भरा पहाड़ तो नहीं है, लेकिन यही सूखा हुआ दिखेगा आपको, ऊपर घास वास जमा हुआ देख सकते हैं। यहाँ का आप सबको व्यूज़ दिखाते हैं कितना अच्छा लग रहा है। पहाड़ों के बीचे बीचों बीच ये सड़क बना हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं ऑटो ऑटो जा रहा है गाड़ी, तो यहाँ पे सवारी वारी मिल जाता है दोस्तों, ऐसा बात नहीं है, ऑटो का सुविधा है। आइए आप सबको यहाँ का व्यूज़ दिखाते हैं, आगे चलते हैं। ये देखिए पहाड़ों के बीचों बीच रोड बना हुआ है और ये देख सकते हैं हमारे विवेक भाई हैं जो फ़ोटो खींच रहे हैं यहाँ पे पहाड़ों का। कितना अच्छा व्यूज है यहाँ का। और हमारे साथ ये वीडियो बनाने में हमारे सहायता भी करते हैं। बहुत ही अच्छे दोस्त हैं हमारे विवेक भाई। तो चलिए विवेक भाई वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इन सबको आगे का सीन दिखाते हैं।
चलिए चलिए।
देख सकते हैं भाई कितना अच्छा व्यूज दिख रहा है। सुनसान सड़क,
मस्त एरिया
अकेले रास्ते पे हम लोग यहाँ घूमने के लिए निकले हुए हैं और हमारे साथ हैं हमारे विवेक भाई।
ना कोई।
ये जैसे कि बगल में देख सकते हैं, अभी कैमरा मैं चला रहा हूँ तो इससे आपको हमारा चेहरा नहीं दिख पाएगा।
हाय दोस्त।
देखते हैं कितनी दूर तक है ये, चलिए चलते हैं आगे तक।
वीडियो खींचे बना।
जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ से अगर मैं नीचे से दिखाने की कोशिश करूँगा तो कितना ऊंचा पहाड़ है और पहाड़ को कट करके रोड बनाया गया है, देख सकते हैं। अरे विवेक भाई फ़ोटो वोटो शूट कर रहे हैं हमारे यहाँ पे। आज हम लोगों का ड्यूटी था तो <laughs> ड्यूटी नहीं गए, एब्सेंट कर दिए, सोचा आप सबके लिए वीडियो ही बना लेते हैं। और भाई लोग जो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। विकास फैजाबाद अयोध्या से हैं।
दोस्तों देख सकते हैं कितना दूर आ चुके हैं। देखिए अभी हम पीछे दिखाने की कोशिश करते हैं, वहाँ जो आपको दिख रहा है वहाँ पे हम खड़े हुए थे और इतनी दूर चल के आ चुके हैं। और विवेक तो फ़ोटो खींचने में व्यस्त नज़र आ रहा है। आइए आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं। यहाँ पे रात में लाइट वाइट की सुविधा है, देख सकते हैं यहाँ पे लाइट लगा हुआ है, ऐसा बात नहीं है। आइए आगे तुमको आप सबको यहाँ का व्यू दिखाते हैं। जैसे कि आप सब देख सकते हैं हम लोग काफ़ी दूर आ चुके हैं दोस्तों, और यहाँ पे पहाड़ ख़त्म हो चुका है।
बाय बाय।
इधर इस साइड में देख सकते हैं आप लोग, और इधर पहाड़ थोड़ा थोड़ा बचा हुआ है। और आगे चल के देखते हैं आगे का क्या व्यू है। तो चलिए विवेक भाई हमारे आगे आगे जा रहे हैं, हम इनके पीछे पीछे जाते हुए।
चलिए भैया हम लोग दिखाते हैं आपका नज़ारा। पहाड़ों की आबादी में चलते हैं लेके हम। पहाड़ों के बीच में आपको दिखाएँगे एक नज़ारा नज़र अजीब व गरीब नज़र अंदाज में।
नज़ारा अजीब और गरीब ने।
जहाँ फ़ोन मिस्टेक है काट दिया होगा। देखिए भाई लोग हम लोग आ गए आपकी वादियों में।
जैसे कि आप सब देख सकते हैं यहाँ से कंपनी एरिया दिखा रहा है। यहाँ पे बहुत सारे कंपनी हैं यहाँ पे लगे हुए हैं। नीचे आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं। यहाँ देख सकते हैं इंडस्ट्री एरिया है ये। यहाँ देख सकते हैं कितनी बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं, यहाँ पे काम चल रहा है। देखिए ये नीचे आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, इतना अच्छा नहीं दिख रहा होगा। और हम लोग पहुँच चुके हैं। ये शायद कोई कंपनी है आगे सामने आपको दिख रहा होगा। ये विवेक भाई जा रहा है आगे।
पहाड़ों को बसे
दोस्तों हम लोग काफ़ी दूर आ चुके हैं, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही आपको दिखाएंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।
हाँ। पहाड़ों पे बसे कंपनी है।
ये देखिए पहाड़ों के ऊपर ही कंपनी बना हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं।
देखिए भाई लोग कितना बड़ा पहाड़ है यहाँ पे।
हाय गाइस
देखो भाई, विवेक आगे आगे चल रहा है, हम पीछे पीछे कैमरा लेकर चल रहे हैं इसके साथ।
हेलो कैमरा।
और यहाँ पे पहाड़ दिखाने वाले हैं आपको। दिखा रहा है विवेक कितना ऊँचा है। विवेक आगे आगे जा रहा है कैमरे में। देख सकते हैं पहाड़ों के ऊपर कितना झाल झलकुट जो हमारे यहाँ यूपी में बोलते हैं झाल झलकुट होता है। यहाँ पे सूख चुके हैं सारे पहाड़ों के ऊपर हैं। ये देखिए यहाँ पे पानी शायद रिसा रहा है पहाड़ों से, देख सकते हैं आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कैमरे में। यहाँ देख सकते हैं ये गीला हो रहा है पहाड़, यहाँ पे पानी टपक रहा है। उधर आप चलते चलते देख सकते हैं काफ़ी दूर आ चुके हैं। अब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
जय भारत।